Hello friends, welcome to the Impetus Academy. I hope आप सभी अच्छे होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे, घर पे सेफ होंगे। देखिए, हम लोग इस लेसन में रिवीजन करेंगे कुछ ग्रामेटिकल रूल्स को, ठीक। रिवीजन करेंगे कुछ ग्रामेटिकल रूल्स को, क्योंकि SSC में जब आप CGL, CHSL, CPO, MTS, stenographer किसी भी एग्जाम में बैठेंगे तो उसमें जो है आपको ग्रामेटिकल Error डिटेक्ट करने से रिलेटेड जो क्वेश्चंस आते हैं दो से तीन, और अगर आप CGL mains में, CPO mains में बैठेंगे तो वहाँ पे आपको जो है बीस से बाईस क्वेश्चंस आएंगे, ठीक। तो इनके लिए जो है हम लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं। सीपीओ में भी आपको दस क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, एमटीएस में भी अच्छे खासे क्वेश्चन आते हैं, इवन आपको ये फिल इन the blank के रूप में भी दे दिया जाता है, ठीक। तो यहाँ पर जो है इस लेसन में हम लोग पूरे ग्रामेटिकल रूल्स को देखेंगे, जहां पर भी ग्रामेटिकल रूल्स की जरूरत होगी, कुछ प्रीपोजिशन से संबंधित क्वेश्चंस होंगे, ठीक। तो लेसन को कंप्लीट देखिएगा, आपको इस लेसन में दस क्वेश्चंस मिलेंगे। ये जो है रिवीजन क्लास फोर है, वन टू थ्री आपको ऑलरेडी प्ले सेक्शन में ऑलरेडी जो है आपको बनाकर दे दिया गया है लेसन, तो आप जाइए प्लेलिस्ट सेक्शन में और वहां पर जाकर लेसन को देखिए। आते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे। The peasantry was being drawn into the money economy, there, thereby raising consumer demand. जब भी आप सेंटेंस को इस तरह के मतलब जो ग्रामेटिकल Error के जो क्वेश्चंस होते हैं आप उनको दो बार अच्छे से पढ़ लें, उसके बाद आप अपने ग्रामेटिकल रूल्स को ध्यान में रखकर इन्हें इन क्वेश्चंस को टैकल करें, ठीक। तो देखिए यहाँ पर एक वर्ड यूज हुआ है पिजेंट्री, ठीक। पिजेंट्री जो है अपने अपने आप में जो है कलेक्टिव नाउन है, ठीक, कलेक्टिव नाउन है और ये हमेशा जो है एक प्लूरल वर्ब को लेता है, ठीक। तो अगर आपको ये रूल याद है, रूल याद है कि पिजेंट्री जो है कलेक्टिव नाउन है और ये अपने साथ जो है एक प्लूरल फॉर्म के वर्ब को यूज करता है, ठीक, प्लूरल वर्ब के फॉर्म को यूज करता है। तो यहाँ पर देखिए वर्ब जो यूज हुआ है वो सिंगुलर फॉर्म में है, तो यहाँ पर हम वाज की जगह क्या यूज करेंगे, वेयर का यूज करेंगे, क्योंकि हमें पता है कि कलेक्टिव नाउन अपने साथ एक प्लूरल वर्ब को लेगा, ठीक। तो प्लूरल वर्ब को लेगा तो यहाँ पर वाज की जगह हम क्या यूज करेंगे, वेयर का। Right answer is the option A. आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। Human beings communicate to each other by means of language. Human beings, कोई दिक्कत नहीं, communicate to each other by means of language, यानी कि भाषा के माध्यम से एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं, ठीक। तो यहाँ पर देखिए जो कम्युनिकेट वर्ड यूज हुआ है इसके साथ हम प्रीपोजिशन विथ का यूज करते हैं, ना कि टू का। तो right answer is the option B. Communicate के साथ आप क्या प्रीपोजिशन यूज करिए, विथ का यूज करिए। आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। यहाँ पे बोला गया है आपको कि some people get used to changes very easily than others do. Some people get used to changes very easily than others do. देखिए यहाँ पर यूज हुआ है दूसरों के मुकाबले जो है कुछ लोग जल्दी ही बदल जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए दूसरों लोगों के मुकाबले, यानी कि एक व्यक्ति जो है ये है, ठीक, और एक इनमें जो है बी सी डी, यानी कि ये ये जो व्यक्ति है इनके मुकाबले जल्दी बदल जाता है, ठीक। तो यहाँ पर जो है लोगों के बीच क्या हो रहा है, कंपैरिजन हो रहा है, ठीक। क्या हो रहा है, कंपैरिजन हो रहा है कि जो है एक पर्सन ये है और एक पर्सन ये है, ये जल्दी बदल जाता है और ये थोड़ा लेट से बदलता है या जो भी, ठीक। तो यहाँ पर जब कंपेरिजन के बात हो तो यहाँ पर हम वेरी की जगह क्या यूज करेंगे, मोर का यूज करेंगे, ठीक, मोर देन अदर्स do. तो right answer is the option B. Comparison जब भी होता है तो हम एक कंपैरेटिव डिग्री को यूज करते हैं, यहाँ पर वेरी की जगह हम मोर का यूज करेंगे, मोर एक कंपैरेटिव डिग्री है। Right answer is the option B. Question four, the library members were asked to return sorry return back the books to the library, ठीक। यहाँ पर देखिए एक वर्ड यूज हुआ है रिटर्न। रिटर्न मतलब होता है वापस करना, ठीक, वापस जाना, वापस करना, ठीक, या वापस ले जाना। तो यहाँ पर जो है रिटर्न का इसका मतलब ही होता है वापस करना। तो इसके साथ जो एक वर्ड यूज हुआ है बैक, ये इसका भी मतलब होता है वापस करना, ठीक। तो हम ये दो जो वर्ड्स हैं दोनों का सिमिलर वर्ड जो है अर्थ निकल रहा है, तो यहाँ पर जो है एरर हो जाएगा आपका बी, यानी कि बैक का यूज जो है सुपरफ्लुअस है, ठीक। तो जब भी आपको देखे कि रिटर्न के साथ बैक का यूज हुआ है तो एरर आपका वही वाला पार्ट हो जाएगा, ठीक। रिटर्न के साथ आप कभी भी बैक का यूज ना करें। Question number five, you need not to ask for permission, you can use it whenever you want to, ठीक। You need not to ask for permission, you can use it whenever you want to, ठीक। यहाँ पर देखिए एक वर्ड यूज हुआ है नीड, ग्रामेटिकल रूल से ध्यान रखिएगा, नीड और डेयर, ठीक, ये जो है वर्ड्स नेगेटिव सेंस में यूज किए जाएं और इसके बाद जो है आप प्रीपोजिशन टू का यूज न करें, ठीक। तो यहाँ पर देखिए नीड not negative, उसके बाद जो आपका यहाँ पर टू का यूज हुआ है प्रीपोजिशन, ये आपका गलत यूज हुआ है। आप कभी भी नीड डेयर के साथ जो है यहाँ पर टू का इस साथ में यूज न करें। तो right answer is the option A. Question number six, she does not cut paper with blade with a scissors. She does not cut paper with blade but with a scissors. देखिए सीजर्स जो यहाँ पर यूज हुआ है वर्ड, सीजर्स जो ये वर्ड हुआ है आपका, ये जो है आपका अनकाउंटेबल नाउन है, ठीक, अनकाउंटेबल नाउन है और इसके साथ जो है आप जिसे आप गिन ही नहीं सकते हैं उसके साथ आप ए या एन का प्रयोग कैसे कर सकते हैं, ठीक। ए या एन का प्रयोग हम लोग कब करते हैं, जब हम किसी चीज को गिन सकें, जैसे कि एक कुर्सी, अ चेयर, ठीक, एक लकड़ी, सॉरी एक पेन, अ पेन, ठीक, इसे हम काउंट कर सकते हैं, लेकिन सीजर्स को काउंट नहीं कर सकते हैं, इसलिए जो है हम यहाँ पर ए का यूज नहीं करेंगे। Right answer is the option C, यहाँ पे आपको ए को रिमूव करना। Number seven, myself and Ram will take care of function on Saturday. देखिए एक वर्ड यहाँ पर यूज हुआ है my self का, ठीक, my self जो है एक रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है, ठीक, तो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन के साथ कभी भी कोई सेंटेंस शुरू नहीं होगा, इस चीज को ध्यान रखिएगा। तो एरर हो जाएगा आपका पार्ट ए में। अब यहाँ पर एक और दिक्कत है, ठीक, ये तो हम लोगों ने समझा कि रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन के साथ हम कोई भी सेंटेंस शुरू नहीं करेंगे। उसके बाद जो है यहाँ पर पर्सन वाला जो रूल है वो भी आपका यहाँ पर अप्लाई होगा। तो पहले आप थर्ड पर्सन को यूज करिए, यानी कि राम, और my self की जगह क्या लिखिए, आई, यानी कि राम एंड आई, यानी कि आपको पहले थर्ड पर्सन फिर आपको फर्स्ट पर्सन को यहाँ पर लिखना होगा। तो यहाँ पर पर्सन वाला रूल भी आपको ध्यान में रखना है और रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन के साथ आप कोई भी सेंटेंस शुरू न करें। Right answer is the option A. Question number eight, He was too tired that he could not cross the street even with the help of a supporter. ठीक, he was too tired that he could not cross the street even with the help of a supporter. यहाँ पर देखिए एक वर्ड यूज हुआ है दैट, ठीक, इसके पहले हम क्या यूज करेंगे, सो, ठीक। तो ये रूल हम लोग पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, बहुत सारे लेसन्स में हम लोग ये कर चुके हैं ग्रामेटिकल रूल। उसका जो है आपको एक अलग से प्लेलिस्ट भी बना हुआ है, आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपको मिलेगा एक BABA GYAN GRAMMAR RULES के नाम से एक प्लेलिस्ट, आप उसमें भी या फिर प्ले सेक्शन में भी जाकर देख सकते हैं, तो उसमें आपको ये रूल्स सारे मिल जाएंगे, ठीक। तो यहाँ पर जो है हम टू की जगह क्या यूज करेंगे, सो, और उसके बाद आपका डैट का यूज होता है, ठीक। तो यहाँ पर सो that का हम लोग यूज करेंगे, option C A is the right answer, that की जगह सो का यूज करिए। Question one nine, the old man told his sons that there was no such thing like luck, ठीक। The old man told that his sons that there was no such thing like luck. तो देखिए ये जो है आपका एक यूनिवर्सल ट्रूथ है, ये वाला जो आपका पार्ट जो है कि there was no such thing like luck, यानी कि भाग्य के जैसा कोई भी चीज नहीं है, ये आपका जो है एक यूनिवर्सल ट्रूथ है, ठीक। तो यूनिवर्सल ट्रूथ को हम हमेशा सिंपल प्रेजेंट टेंस में ही रखते हैं। जैसा कि हम लोग नारेशन जब हम लोग बनाते हैं तो वहां पर भी हम आपको बोलते हैं हमेशा कि जब भी यूनिवर्सल ट्रूथ हो तो आप उसको ज्यों का त्यों रहने दें, उसे चेंज ना करें, ठीक। तो यहाँ पर जो यहाँ पर जो यूनिवर्सल ट्रूथ है उसे हम हमेशा प्रेजेंट के फॉर्म में ही रखते हैं। तो वाज के जगह जो हम क्या यूज करेंगे, इसका यूज करेंगे। Right answer is the option C. Question number ten, the number of applications has risen this year by as many as fifty percent. The number of, देखिए द नंबर ऑफ जो है अपने साथ फॉलो करता है एक प्लूरल सब्जेक्ट को, ठीक, प्लूरल सब्जेक्ट को और सिंगुलर वर्ब को। ये हम लोग ग्रामेटिकल रूल्स में पढ़ चुके हैं, प्लेलिस्ट में जाकर देखिए बाबा ज्ञान के प्लेलिस्ट में आपको सारे लेसन्स जो है वहां पर रूल्स मिल जाएंगे, ठीक। तो the person के साथ हम लोगों ने क्या सीखा कि जो हमारा सब्जेक्ट होता है, जो नाउन होता है वो अपने प्लूरल फॉर्म में होता है, ठीक, और जो सब, जो आपका हेल्पिंग वर्ब होता है वो अपने सिंगुलर फॉर्म में होता है। तो देखिए ये आपका जो नाउन है ये आपका प्लूरल फॉर्म है, कोई दिक्कत नहीं। जो आपका वर्ब है सिंगुलर फॉर्म में है, कोई दिक्कत नहीं। तो ये आपका जो है द नंबर ऑफ के साथ ये वाला रूल फिट बैठ रहा है इस सेंटेंस में, कोई भी दिक्कत नहीं है। हम जाएंगे ऑप्शन डी यानी कि नो एरर वाले ऑप्शन के साथ, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपको 10 क्वेश्चंस बता दिए गए और हमारे टेलीग्राम चैनल पे आपको इस तरह के पीडीएफ जो है देखने को मिलेंगे। आप लगभग 20 से 22 दिन पहले का स्क्रॉल करके देखेंगे तो आपको जो है ऊपर सारे लेसन जो है पीडीएफ मिलते जाएंगे। ये एमबी पब्लिकेशन बुक से है, SSC के द्वारा प्रीवियसली पूछे गए हैं ये वर्ड्स। तो आप जाइए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से आकर उन पीडीएफ्स को डाउनलोड करके उन्हें याद करिए, रिविजन करिए और यहाँ पर तो आपका रिविजन हो ही रहा है, ठीक है। तो लाइक करिए, शेयर करिए और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन जाता रहे, आप अपडेट होते रहें। और शाम को आपको जो है SSC CGL mains 2019 का एग्जाम, जो आपका एग्जाम कंडक्ट हुआ था 15 से अक्टूबर सॉरी 15 से 18 नवंबर 2020 के बीच में, ठीक, तो इसका भी सॉल्यूशन आपको कराया जा रहा है। इसके अलावा एमबी पब्लिकेशन बुक से भी सॉल्यूशन आपको कराया गया है। तो सबका जो है प्लेलिस्ट आप जाकर प्लेलिस्ट सेक्शन में देख सकते हैं, सबका सेपरेट बना हुआ है। आप जाइए, उन्हें देखिए, सीखिए, समझिए। हम लोग मिलते हैं आगे के लेसन में। Thank you.